मेरा नाम सरजील इमाम है, मेरा नाम उमर खालिद है, मेरा नाम सफूरा जर्गर है, लेकिन मैं देश घ्रों, साथियों मेरे लिए कहना आसान है कि मेरा नाम सरजील है, मेरा नाम उमर खालिद है और मेरा नाम सफूरा जर्गर है, लेकिन इसी देश में हम देखते हैं कि सरजी चक्का जाम करता है, तो उससे देश द्रोही बना दिया जाता है, उससे द्रोही बता दिया जाता है, सारे मीडिया में ट्रायल होता है कि ये देश द्रोही है मेरे लिए असान है यहां खड़े होकर बोलना एक सेफ है स्पेस में लेकिन इस देश के कई मुसल्मान जो इस देश के कई अलग-अलग हिस्सों में रहते हैं उनके लिए यह खड़े होना और अपनी बातों को कहना उनके लिए असान नहीं है इस देश के तमाम आकरे इस बात की गवाही देते हैं कि इस देश की प्रगती में इस देश के मोड अफ प्रोड़क्शन में उनका कितना हिस्सा है जो की एकदम ना के बरावर है सांथियों यह ऐसे मुस्किल समय में जब आप हम सभी यहां खड़े होकर सरजील सांथी सरजील के दो साल जेल में बिताने के मौगे पर यहां हैं अपनी बात रख रहे हैं एक दूसरे के सांथ सॉलिडारिटी पेस कर रहे हैं तो हमें यह समझना पड़ेगा कि यह लराई यही नहीं खत्म हो जाती है यह जो सॉलिडारिटी है इस कैंपस के बाहर और इस देश के अलग-अलग हिस्सों में जहां मर्जिनलाइज तपको के लोग रहते हैं जहां मुसलिम्स रहते हैं उनके साथ उनके संघर्षों के उनकी लराई को आगे बढ़ना होगा उनकी लराई को बढ़ाने के लिए आपके उपर भी देश-द्रो का मुकदमा चलाया जा सकता है आपको सजा दिया जा सकता है लेकिन हम उसी समिधान को लेकर खरे हो जाएंगे उसी Contempt of Court Act के Section 5 के साथ खरे होकर हम बोलेंगे कि नहीं कुछ यह हमारा राइट हे तुम हमें Right of Discount के लिए मैं कुछ भी बोलता हों किसी को क्रिटिसाइज करता हो। किसी भी तौहरे ठानोंई फैसले को क्रिटिसाइज करता हो। तो तुम मुझे सलाखों के पीछे नहीं डाल सकते। सांथी, सांथी हो मैं इतना ही बात कहकर SFI की तरफ से मैं सांथी सरजील और इस देश के सारे लोग जो अपनी बात करने के लिए जेल की सलाखों के पीछे डाल जे गए हैं उनके सांथ सोलिडारीटी पेस करता हूँ और इस लराई को आगे ले जाने की मुहिम मैं सामील होता हूँ Thank you